राजस्थान में विधानसभा चुनाव अगले वर्ष होने वाले हैं, लेकिन सरकारी कर्मचारियों ने अपनी मांगों को मनाने के लिए अभी से घेराबंदी शुरू कर दी है। राज्य के सात लाख सरकारी कर्मचारियों ने 24 अगस्त से आंदोलन की घोषणा की है। कांग्रेस सरकार की ओर से खेमराज कमेटी का कार्यकाल बढ़ाने से कर्मचारी नाराज बताए जा रहे हैं। कर्मचारियों का आरोप है कि राज्य सरकार उनकी बुनियादी मांगों को टालने का प्रयास कर रही है। राजस्थान में कर्मचारियों की ताकत से हर पाँच साल में सत्ता परिवर्तन चल रहा है। ऐसे में सवा साल पहले ही आंदोलन का आगाज कांग्रेस सरकार के परेशानी का कारण बन सकता है। इस पूरे आंदोलन की कमान राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ एकीकृत ने संभाल रखी है। महासंघ एकीकृत के अध्यक्ष गजेंद्र सिंह का कहना है कि खेमराज कमेटी का कार्यकाल बढ़ाने से कर्मचारियों में आक्रोश है। इससे पहले सावंत कमेटी को रिपोर्ट भी 2019 से ठंडे बस्ते में है। सरकार बार बार कमेटियां बनाकर उनका कार्यकाल बढ़ा रही है। खेमराज कमेटी का कार्यकाल 31 अगस्त से बढ़ाकर 31 दिसंबर 2022 तक कर दिया गया है। आंदोलन के दौरान 24 अगस्त को सभी जिला कलेक्टर के जरिए मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया जाएगा। मांगों पर ध्यान नहीं दिया गया तो 27 अगस्त को उदयपुर में बड़ी रैली की जाएगी। कर्मचारियों की प्रमुख मांगों में पे मैट्रिक्स केंद्र के बराबर करने, 2400 की ग्रेड को 9840 करने, चयनित वेतनमान 9, 18, 27 की जगह 8, 16, 24, 32 करने और सहायक कर्मचारियों का वेतन अठारह हजार रुपये और पदनाम एटीएस करना शामिल है। Bureau report, Shubh 24 news.